इत्तिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इत्तिहाद न्यूज में आप सबी का खार मगदम है मौलाना खलील रह्मान सज्जाद नुमानी साहब एक ऐसी शक्सियत जो हक बोलने से नहीं कदर आती एक ऐसी शक्सियत जो मुल्क और मिल्लत के मसाहिल पर बेबाकी से अपनी राय रखती है मौलाना सज्जाद नुमानी आज के इस दोर में अगर उमीद कि एक किरन कहा जाए तो गलत ना हो गया उन्होंने जब भी किसी मसले पर बात रखने की कोशिश की तो खबी ये नहीं नहीं देखा कि एक्तादार पर कितना ताकतवर इंसान बैटा है मौलाना की पैदाईश 12 अगस्ट उनिस तो पच्पन में हुई तालीन नदवत अलूम और मदिना इसलामिक उनिर्सिटी से की माशरे को किसकदर बैदार किया जाए इस पर हमेशा इनकी कोशिश और जद्द जहद किया मकसूस दीनी दाइरे बना कर दीन को महदूद दाइरों में जखडने की भी मुखालपत रहे हक बलना और दीन की सर बलंदी के लिए कोशा रहना यही इनका मकसद है इनसानियत के लिए जद्द जहद करते हुए जूट फरेब धोका देने से बचने की हमेशा तल्कीन करते हैं मौला ना देखा जाता है दुनिया के इसलामी स्कॉलर्स में मौला सज्जाद नुमानी का नाम लिया जाता है मुखतलिब मसाहिल पर खास कर तीन तलाक मौब लिंचिंग सीये ये यनारसी मौजुदा किसानों के काले कानून पर बेबा कराय रखते हुए मौदी हुकूमत की पुर्जोर मुखालिपत की है और मजलुमों के आवाज बनकर उठे हैं उम्मत का बड़ा तबका आश परस्ती के आदी है और इनकलाबी फिक्र ना होने पर भी मौला ना कुछ हद तक बेजार नजर आते है मौलिवासी और बामसेब जैसे दलित पिछड़े भूजन समाज की तैरिक से भी जुड़े है भारत में अखलियतों के हुकूक के लिए लड़ने वाले आहम शक्सियतों में इनका शुमार है रहमान फाउंडेशन के नाम से इन्होंने अधारा काइम किया हुओा है जिससे गौर्बा जरुत смотретьों की मदद की कोशीश करते रहे बलगाम में भी रहमान फाउंडेशन इसमात अंजाम दे रही और इसी रहमान फाउंडेशन के जेर मात्यत नुमानी अस्पताल का आज इव्तपाई इजलास अमल में आया खलील الرह्मान, मौला सज़ाद नुमानी के हाथों इस अस्पताल की इव्तपाई अजस बस्बाशनगर में अमल में है सहत नासाज होने के बावजूद भी मौला ना हमेशा चा किसी ना किसी काम में मसरूप रहते एक बार फिर देखने को मिला जब पिछली मरतबा बेलगाम आये थे तो इनकी तबियत काफी नावसास थी लिहाज़ा नुमानी अस्पताल की इफता के बाद अस्पताल के डॉक्टर्स, नर्सेज़ और तमाम स्टाप से मुलाकात परम और मिलत के किस हद दर्जे बेदारी लाने की जरूत है इस पर बेबाग अंदाज में अपने खायलात का इज़र किया रह्मान फांडेशन और नुमानी अस्पताल बेलगाम की तमाम जिम्मदारियां हनीव सिद्दीकी ने बाखूबी निवाई है जिसका अंदाज आस्पत को देखते ही मालूम होता है मौलाना ने अपने दर्द को अलफाजों के जरी अवाम के सामने रखने की कोशिश की और अस्पताल के नाम पर माशरे में मौजूदा कुछ डॉक्टर किस तरह की लूट मचा रख किया बताया आने वाले दिनों में मुसल्मानों को कितना चौक अमादी हो रही है और अमल नहीं कर रही है ऐसा दर्द भी इनों ने जाहिर किया अंजबन हाल में एक और इजलास मकसुस लोगों का जिसमें डॉक्टर्स इंजिनियर्स साफी का रखा हुआ है जिसकी तमाम तफसिलात इत्याद न्यूस पर कल शाया होंगी उमीद करते हैं खलीलूर्रह्मान मौलाना सज्जाद नुमानी के दर्द उनकी कुड़न उनकी कोशिशों को अल्ला कबूल फरमाए और हम सब को जालिम के खलाफ आवाज उटाने की हिम्मत अथा फरमाए आमीन इत्याद नूदेखने के लिए शुक्रिया अल्ला आपीस अल्ला आपीस अल्ला आपीस अल्ला आपीस झाल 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 झाल